Hello everyone, myself Lakhamichand from mathematics solution. आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि जो ट्राइनोमियल्स हैं उनका हम factorisation कैसे करेंगे। तो देखो, मैं आपको बहुत इसमें सिंपल ट्रिक बताऊंगा कि जब ट्राइनोमियल्स हैं तो सबसे पहले आप ये देखोगे कि मैं जो ट्राइनोमियल्स हैं उसमें परफेक्ट स्क्वायर कितने टर्म्स हैं। सबसे पहला पॉइंट आपने देखना है कि मेरा परफेक्ट स्क्वायर, क्योंकि ये आपको जो परफेक्ट स्क्वायर होगा वो आपको ये बताएगा कि मेरा कौन सा फॉर्मूला लगेगा। तो सबसे पहले आप परफेक्ट स्क्वायर देखोगे तो उसमें यदि आपके दो perfect square means two perfect square number हैं और ये दोनों जो टर्म्स हैं, टू आपके टर्म्स होंगे जो परफेक्ट स्क्वायर होंगे और दोनों ही टर्म प्लस के होंगे, इसमें पॉजिटिव होंगे हमेशा, ये नोट कर लो। तो पॉजिटिव हैं और दोनों टर्म हमारे परफेक्ट स्क्वायर हैं तो हमारा a square plus b square plus two a b या फिर a square plus b square minus two a b, ये फॉर्मूला आपका लगेगा। तो और इसमें जब जो टू आपके परफेक्ट स्क्वायर टर्म्स मिल जाएंगे तो आप उनका जब रूट लेंगे और रूट लेने के बाद उनको मल्टीप्लाई करोगे तो उनका ट्वाइस करके डबल करके आपको जो टर्म रह गया है तीसरा वो मिलेगा। यदि प्लस का साइन है वो भी तो आप a plus B का स्क्वायर लिख दोगे और माइनस का है तो आप जो है a minus B का स्क्वायर लिख दोगे। अब मैंने यहाँ पर कोई भी आपका क्वेश्चन ले रहा हूँ कि मेरे पास है कि x square minus four x और प्लस फोर। अब देखो ये ट्राइनोमियल मेथड हम वही देखते हैं, सबसे पहले कॉमन मेथड देखेंगे, उसके बाद हम जो है ग्रुप कॉमन देखेंगे और उसके बाद टू टर्म्स हैं तो a square minus b square और थ्री टर्म्स हैं तो मेरे पास ये थ्री हैं। जब ये दो टर्म परफेक्ट स्क्वायर नहीं होंगे तो फिर मैं मिडिल टर्म लगाऊंगा, वो भी मेथड में अभी डिस्कस करूंगा। तो अब देखो मैंने ये थ्री टर्म्स हैं तो मेरा ये भी नंबर एक परफेक्ट स्क्वायर है और ये भी, ये मेरा जो नंबर है ये मेरा x का स्क्वायर है और ये जो नंबर है वो मेरा फोर का स्क्वायर, टू का स्क्वायर है सॉरी। तो अब देखो ये टू का स्क्वायर, तो मैंने बोला कि इन दोनों नंबर पे यदि मल्टीप्लाई करूं टू और एक्स को तो टू एक्स आता है और उसका डबल करता हूं तो देखो मेरा ये फोर एक्स जो तीसरा रह गया है वो मिल गया आपका। तो इसका मतलब मेरा ये, क्योंकि ये माइनस का है तो ये वाली आइडेंटिटी लग जाएगी। तो अब आपने नेक्स्ट लाइन में क्या लिखना है, केवल ये मेरा एक्स का स्क्वायर है, ये आप इधर लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाद में लिखोगे बाद में लिख लो, नहीं तो माइनस टू इंटू ए मेरा एक्स और बी मेरा ये देखो टू और प्लस टू का स्क्वायर। नेक्स्ट लाइन आपकी ये होगी और थर्ड लाइन में आपका आंसर होगा एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर। इसको आप दो बार लिख सकते हो, ऐसे लिख के आओगे तब भी आपका आंसर है ये आपका आंसर हो जाएगा। अब देखो मैं नेक्स्ट एग्जांपल एक आपका दूसरा क्वेश्चन लेता हूं, x square प्लस एक्स और प्लस वन अपॉन फोर। अब यहाँ देखो परफेक्ट स्क्वायर नंबर, मेरे पास ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। अब मैं यहीं ला के लेके दिखा रहा हूँ कि ये मेरा देखो x का स्क्वायर है, अब ये मेरा जो है वन अपॉन टू का स्क्वायर है। अब देखो मिडिल वाला टर्म जो है, मैंने इसको टू से मल्टीप्लाई किया और x को मैंने x लिखा और इसको मैंने हाफ लिख दिया, तो ये मेरा देखो x ही आता है, x to से टू कैंसिल हो जाएगा x, तो इसका मतलब मेरा इसको फॉलो कर रहा है। तो इसका नेक्स्ट लाइन में आपका क्या आंसर हो जाएगा, x प्लस हाफ का होल स्क्वायर। तो इस तरह से हम जो है इन दोनों आइडेंटिटी को इस तरह से निकाल सकते हैं। अब जो आपका रह गया है middle term splitting, तो देखो middle term splitting में हमारा क्या है, ये भी क्वेश्चन आपका middle term splitting से होता है। Middle term splitting के लिए हमारी क्या पहचान होती है कि यदि आपके पास दोनों टर्म्स परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, दो टर्म आपके, तो उसमें आप क्या करोगे कि यहाँ पर हम variable जो है उसकी पावर देखते हैं। तो पावर में देखो यहाँ पर मेरी पावर टू है, इसका मैं हाफ करता हूँ तो वन हो गया, और वन इसमें से माइनस करता हूँ तो एक्स की पावर वन आपको यहाँ मिलेगी, और वन में से भी माइनस कर दूंगा तो जीरो पावर आपकी वहाँ मिलेगी। तो ये इस तरह से हमारी पावर कम होती हुई जाती है, तो वहाँ पर हमारा मिडिल टर्म लग जाएगा। अब मिडिल टर्म के लिए आपने देखो मेन क्या याद रखना है कि सबसे पहले हम इसको अरेंज करते हैं। अरेंज कर लिया, पहले एक्स स्क्वायर की पावर वाला टर्म आ जाएगा, फिर एक्स का आएगा, फिर उसके बाद आपका विदाउट एक्स आएगा। अब उसके बाद जो आउटर नंबर्स हैं, अब मैंने यहाँ से इसी आ, चलो नेक्स्ट प्रॉब्लम लेते हैं कोई भी, x square minus five x और प्लस सिक्स, मैंने ये अलग से कोई भी क्वेश्चन लिया हुआ है। तो देखो अरेंज है, पहले एक्स स्क्वायर का टर्म है, फिर इसकी पावर हाफ करके वन माता एक्स का टर्म है, उसके बाद विदाउट एक्स। अब आपने क्या करना है, जो यहाँ पर आपका नंबर है, जो यहाँ पर मेरा वन नंबर है और ये बाहर का नंबर है, तो इनका सबसे पहले आप प्रोडक्ट निकालोगे। तो प्रोडक्ट जब निकालते हैं तो प्रोडक्ट आपके चांस जो है दो होते हैं, या तो वो पॉजिटिव मिलेगा या फिर वो आपका नेगेटिव मिलेगा। यदि आपको पॉजिटिव मिलता है तो हम दोनों फैक्टर को फिर ऐड करके देखते हैं और साइन उस पर हम सेम डालेंगे। यदि मेरा प्रोडक्ट नेगेटिव मिलता है तो मैं दोनों टर्म्स को सब्ट्रैक्ट करके देखूंगा। तो आपका देखो इन साइन से हम जो याद रख सकते हैं कि माइनस है तो मैं दोनों फैक्टर को सब्ट्रैक्ट करूंगा, प्रोडक्ट प्लस का है तो दोनों फैक्टर को मैं ऐड करूंगा। तो अब सबसे पहला, अब जब ऐड कोई भी नंबर कब होता है, जब उनका साइन सेम हो, तो इसमें हम दोनों साइन प्लस के यूज करेंगे या माइनस के, ये मिडिल वाले टर्म पर डिपेंड करता है। यदि मेरा माइनस का है मिडिल वाला तो मैं दोनों को माइनस का यूज करूंगा, प्लस है मिडिल वाला तो मैं दोनों को प्लस का यूज करूंगा। और सब्ट्रैक्ट में आपका एक हमेशा प्लस का होगा और एक माइनस का, क्योंकि अपोजिट साइन ही आप सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। तो इसमें जो भी बड़ा नंबर आपको साइन नेगेटिव चाहिए तो बड़े नंबर को आप नेगेटिव का साइन देना, और पॉजिटिव चाहिए तो बड़े नंबर को आप पॉजिटिव का, छोटे को उसका अपोजिट साइन देंगे। तो ये हम मेन आपका middle term splitting के लिए आपने ये याद रखना है कि हम फैक्टर को कब ऐड करते हैं और कब सब्ट्रैक्ट करते हैं। अब देखो इसको प्रोसीड करके देखते हैं।
तो मेरा बाहर के नंबर का जो प्रोडक्ट आया वो सिक्स आया, क्योंकि one into six is equal to six, तो मेरा प्रोडक्ट पॉजिटिव है। इसका मतलब है दोनों फैक्टर। अब इसके जितने भी पॉसिबल फैक्टर्स हैं वो एक बार आप लिख लो, रफ साइड पर लिख लो या मेन कहीं पे लिख लो। तो मैंने देखो पहला तो मेरा लिखा हुआ है वन इंटू सिक्स, दूसरा मेरा टू इंटू थ्री आपका होता है सिक्स, और आपका और तो कोई पॉसिबल है नहीं। अब देखो मैं यहाँ इनको, क्योंकि मेरा प्रोडक्ट पॉजिटिव है तो दोनों को ऐड, यहाँ मैं ऐड करता हूँ तो फाइव मिल रहा है और यहाँ ऐड कर रहा हूँ तो मेरे को सेवन मिल रहा है, पर मेरे को रिक्वायर्ड क्या है फाइव। इट मीन्स मेरे ये वाले जो फैक्टर हैं वो आपके सही फैक्टर हैं, वो ऊपर वाले नहीं सही हैं। तो अब मुझे मिडिल में क्या साइन चाहिए, माइनस का, तो मैं दोनों को माइनस का साइन दूंगा। तो अब आपने क्या लिखना है, एक्स स्क्वायर माइनस, इनमें से कोई फैक्टर लिख सकते हो, पहले टू एक्स और माइनस थ्री एक्स और आपका रह गया सिक्स। अब देखो आपका ये ग्रुप बन गया, अब ग्रुप कॉमन मेथड लग गया, इसमें से एक्स कॉमन हो गया आपका और ये आपका एक्स माइनस टू। अब ये ब्रैकेट आप यहाँ लिख दिया करो एक्स माइनस टू, क्योंकि मुझे यही बचाना है। अब आपने क्या करना है, आप अपने आप से ये क्वेश्चन करो कि मैं इस एक्स को किससे मल्टीप्लाई करूं कि माइनस का थ्री एक्स बन जाए। तो आप इस एक्स को जो मल्टीप्लाई करो, इस एक्स को जो मल्टीप्लाई करोगे माइनस थ्री से, तब ये माइनस थ्री एक्स बनेगा। तो मैंने माइनस थ्री यहाँ लिख दिया। अब देखो ये मेरे पास अपने आप सिक्स मिल गया। अब एक्स माइनस टू आप कॉमन निकाल दो तो ये आपका आ जाएगा एक्स माइनस थ्री, ये इसके आपके फैक्टर हो जाएंगे। Next problem three x square minus ten x plus eight. तो देखो मेरा बाहर का नंबर थ्री और ये प्लस का एट, मीन्स थ्री इंटू एट मेरा पास ट्वेंटी फोर, मेरा प्रोडक्ट आ रहा है पॉजिटिव। तो मैं दोनों फैक्टर को ऐड करूंगा। अब ट्वेंटी फोर के जो पॉसिबल फैक्टर्स हैं, तो मैंने देखो ट्वेंटी फोर इंटू वन भी ट्वेंटी फोर होता है, फिर टू से किया तो टू इंटू टेन ट्वेल्व भी ट्वेंटी फोर होता है, और आपका थ्री इंटू एट भी आपका ट्वेंटी फोर होता है, और सिक्स इंटू फोर भी आपका ट्वेंटी फोर होता है। तो ये मैंने पॉसिबल फैक्टर्स इसके लिख लिए हैं कि मेरे ये फैक्टर्स होते हैं। तो अब यहाँ देखता हूँ तो मैं ट्वेंटी फोर और वन को ऐड करता हूँ तो ट्वेंटी फाइव मिलता है। तो ये मेरे पॉसिबल फैक्टर नहीं है, क्योंकि मुझे चाहिए माइनस का टेन, मतलब टेन चाहिए, माइनस में साइन बाद में डालूंगा। टू फोर्टीन होता है तो ये फैक्टर भी मुझे नहीं चाहिए। अब थ्री और एट इनका जो सम है वो मेरा इलेवन होता है, तो ये भी नहीं चाहिए। और सिक्स और फोर देखो टेन, ये मुझे चाहिए यहाँ पर। तो अब देखो मुझे टेन, तो ये मेरे करेक्ट फैक्टर हैं, मुझे ये फैक्टर यूज़ करने हैं। अब मिडिल में मुझे साइन क्या चाहिए, माइनस का, तो मैं दोनों को माइनस का साइन दे दूंगा। यदि मिडिल में मेरे को प्लस चाहिए तो मैं दोनों को प्लस का साइन दे दूंगा। तो मेरे पास जो प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग है वो मैं क्या लिखूंगा, माइनस का साइन लिखूंगा। तो ये टर्म आपने कॉपी करना है, माइनस ये आपका सिक्स एक्स और माइनस का फोर एक्स और प्लस एट, इनमें से किसी को भी आप आगे पीछे लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, इसमें आ जाएगा आपका आंसर, उससे भी आएगा। अब देखो इस ग्रुप में से क्या कॉमन है, ये ग्रुप बन गया, ये ग्रुप, अंडरलाइन करोगे, ब्रैकेट नहीं डालोगे।
मैंने लास्ट वीडियो में बताया ये। तो इसमें से मैंने थ्री एक्स कॉमन निकाल दिया तो ये एक्स माइनस टू। अब मैंने अभी बताया था कि एक्स माइनस टू थोड़ा गैप करके आप यहाँ लिख दो। अब अपने आप से क्वेश्चन करो कि इसमें x को किससे मल्टीप्लाई करूं माइनस का फोर एक्स हो जाए, तो माइनस फोर से, तो आप माइनस फोर यहाँ रख दोगे और अब देखो x माइनस टू आपका कॉमन हो गया और आपका दूसरे ब्रैकेट में आपका आ जाएगा थ्री एक्स माइनस फोर। तो ये इस प्रॉब्लम का आंसर है। तो इस तरह से हम देखो middle term splitting सबसे ईजी याद रखने के लिए प्रोडक्ट पॉजिटिव ऐड करेंगे, प्रोडक्ट नेगेटिव, दोनों फैक्टर को सब्ट्रैक्ट करेंगे। सब्ट्रैक्ट नंबर कब होता है जब साइन अपोजिट हो, और ऐड कब होता है जब साइन मेरे सेम हो। Next problem two P square minus seventeen P minus thirty. अब देखो मेरा बाहर का नंबर टू और थर्टी, इनका जो प्रोडक्ट आ रहा है वो माइनस सिक्सटी आ रहा है। अब मेरा प्रोडक्ट नेगेटिव है, सब मैं उन दोनों को फैक्टर को सब्ट्रैक्ट करके, अब जो मैं पहले सिक्सटी के फैक्टर लिखता हूँ तो अब विदाउट साइन लिखो, कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें। अब तो मैंने सिक्सटी इंटू वन आपका सिक्सटी आता है, उसके बाद टू से करेंगे टू इंटू थर्टी आपका सिक्सटी आता है, थ्री से करेंगे थ्री इंटू टेन आपका सिक्सटी, थ्री इंटू ट्वेंटी आपका सिक्सटी आता है, फोर से करेंगे तो फोर इंटू फिफ्टीन आपका सिक्सटी आता है, फाइव से करेंगे तो फाइव इंटू आपका ट्वेल्व सिक्सटी आता है, सिक्स से करेंगे तो अब देखो आपका सिक्स इंटू टेन ये आपका सिक्सटी होता है। अब आपका जो आगे ट्वेल्व का रिपीट होता जाएगा। तो ये मेरे पॉसिबल फैक्टर्स हैं। अब मैं देखो मुझे क्या करना है, नेगेटिव है तो उनको माइनस करके फैक्टर को, यहाँ मैं सिक्सटी और वन को माइनस करते हैं तो मेरा जो रिक्वायर्ड है सेवनटीन नहीं मिलता। टू और थर्टी को माइनस करता हूँ तो ये भी मेरे को नहीं मिलता, ट्वेंटी एट चाहिए, ट्वेंटी एट आता है पर सेवनटीन चाहिए। इसको माइनस करूंगा तो मेरा सेवनटीन। अब देखो प्रोडक्ट मेरा नेगेटिव है तो मैं सब्ट्रैक्ट करूंगा तो ट्वेंटी और थ्री का जो है वो आपका सेवनटीन आता है। तो इसका मतलब मेरे ये फैक्टर आपके, सॉरी ये आपके फैक्टर जो हैं वो सही हैं और आपके फैक्टर आपके नहीं है। यहाँ देखो ये ऐड करके सेवनटीन मिला है, तो ये मेरे फैक्टर ऐड कब करते हैं जब मेरा प्रोडक्ट पॉजिटिव। तो आप गलती से इनको मत लिखना, ये मेरे गलत हैं, ये वाला फैक्टर है। अब देखो मिडिल में क्या साइन चाहिए आपको, माइनस का, तो बड़े वाले को आप माइनस का साइन दोगे, छोटे वाले को प्लस का। तो अब मैं इसको क्या लिखूंगा, two P square minus twenty P और प्लस थ्री पी और माइनस थर्टी, ये आपने लिख दिया। अब इस पेयर में से आपका क्या कॉमन है, इसमें से, तो इसमें से आपका पेयर में से कॉमन है टू पी, तो यहाँ हो जाएगा पी माइनस टेन। अब देखो मैंने यहाँ पर लिख दिया पी माइनस टेन। अब इसमें से क्या कॉमन है आपका, किससे मल्टीप्लाई करूँ पी को, थ्री वन थ्री पी जाए प्लस का थ्री, तो आपका प्लस थ्री। अब दोनों में से मेरा क्या कॉमन है, पी माइनस टेन, और ये आपका आ जाएगा टू पी प्लस 3। तो देखो आपका ये इस तरह से इजी मेथड से सिंपल ट्रिक है ये। ये ट्रिक आपको कोई भी नहीं बताएगा इसमें से कि हम प्लस है, वो तो ये कहते हैं कि हमारा ये ऐसे लिख दो और इसको। तो आप प्लीज़ इसको जब आप देखोगे तो आपकी कहीं भी middle term splitting में गलती नहीं होगी। और जो आपका a square plus two A B plus B square जो टाइप है वो भी आप इससे सॉल्व कर सकते हो। Thank you students, thank you for watching. Please subscribe my channel.